दोस्तों, यहाँ पर आप लाइव देख सकते हैं, मुझे यहाँ पर एक हज़ार रुपये का लोन अप्रूवल मिला हुआ है, जिसको मैं डायरेक्टली अभी कंटिन्यू पे क्लिक करके डायरेक्टली बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकता हूँ। अब मैं आपको यहाँ पर लाइव सबसे पहले दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लोन टर्म सेलेक्ट करने के लिए आ गया है कि कितने दिनों के लिए आप लोन को लेना चाहते हैं। यहाँ पर मैंने इकतीस दिनों के लिए सिलेक्ट किया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल अमाउंट मेरा एक हज़ार रुपये का अप्रूव्ड हुआ है। इकतीस दिनों के लिए अगर मैं लोन को लेता हूं तो टोटल रीपेमेंट मुझे करना होगा एक हज़ार तीस रुपये, ठीक है। एक हज़ार तीस रुपये पेमेंट करके मैं इस लोन को अभी ले सकता हूं। ऐसे में अगर आप बहुत सारा Loan Application ट्राई कर चुके हैं, आपको लोन नहीं मिल पा रहा है, तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं। ये जो एप्लीकेशन है यहाँ पर आपको कम प्रोसेसिंग फी पर आपको लोन मिलता है और लोएस्ट इंटरेस्ट पर आपको लोन मिलता है, ठीक है। मंथली आपको कम इंटरेस्ट पर आपको आराम से यहाँ से लोन मिल जाता है। टोटल मेरा अमाउंट छह हज़ार रुपये का अप्रूव हुआ है, लेकिन अभी मैं आपको जो अमाउंट अभी लेके दिखाऊंगा वो एक हज़ार रुपये का लोन अमाउंट मैं आपको बैंक अकाउंट में डायरेक्टली ट्रांसफर करके लाइव प्रूफ के साथ दिखाऊंगा, मैसेज भी दिखाऊंगा, ठीक है। अगर आपको यकीन नहीं हो रहा है तो आपको बस वीडियो को पूरा वॉच करना है, उसके बाद आपको वीडियो को लाइक करना है, ठीक है। देखिए यहाँ पर आप लाइव देख सकते हैं एक हज़ार रुपये का अप्रूवल है। अब मैं इसी अमाउंट को आपके सामने बैंक में ट्रांसफर करके दिखाऊंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आगे जानते हैं कि कैसे आपको इस एप्लीकेशन से, ये जो मार्केट में नया एप्लीकेशन आया हुआ है, देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप अभी तक किसी भी एप्लीकेशन से लोन नहीं लिए हैं, किसी भी एप्लीकेशन से आपको लोन नहीं मिल पा रहा है, तो भी आपको फर्स्ट टाइम भी इस एप्लीकेशन से लोन मिल जाता है। मैंने बहुत सारे लोगों को बोला है, बहुत सारे लोगों को यहाँ से लोन मिला भी है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आगे जानते हैं स्टेप बाय स्टेप कि कैसे आपको लोन के लिए अप्लाई करना है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको लोन अप्लाई करके दिखाता हूँ, उसके बाद मैं आपको आगे बता दूंगा एप्लीकेशन को कहाँ से इंस्टॉल करना है। सबसे पहले आप प्रूफ देख ले कि यहाँ से लोन मिलता है या नहीं मिलता है, ठीक है। मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाता हूँ कि लोन कैसे यहाँ पर आपको मिलता है। उसके बाद आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे, लोन अप्लाई करेंगे। सबसे पहले जब भी आप मोबाइल नंबर मतलब एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे, ओपन करेंगे, तो मोबाइल नंबर डालने के लिए कहा जाएगा, मोबाइल नंबर डालेंगे और नीचे आप वेरीफाई के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। अब एक ओटीपी आपको रिसीव्ड होता है जो कि ऑटोमेटिकली यहाँ पर ले लेता है। आपको ओटीपी ले लेगा, आपका यहाँ पर मोबाइल पर मतलब आपका अकाउंट बन जाएगा। अब आपको यहाँ से लोन अप्लाई करना है। तो देखिए लोन अप्लाई करने के लिए ऊपर में ही आपको ऑप्शन मिल जाता है गेट ए लोन का। तो लोन अप्लाई करने से पहले आपको क्या काम कर लेना है, यहाँ पर आपको ऊपर में ऑप्शन मिलेगा प्रोफाइल का, आपको सिंपली प्रोफाइल पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्रमोशंस का, प्रमोशंस के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब प्रमोशंस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक प्रमोशन कोड डालने के लिए कहा जाएगा। आपको एक प्रमोशन कोड डालना है जिससे क्या होगा कि आपका लोन रिजेक्ट नहीं होगा। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं, गलती करते हैं, यहाँ पर प्रमोशन कोड नहीं डालते हैं तो उनका लोन जो है रिजेक्ट हो जाता है। तो आपको यहाँ पर जो मैंने प्रमोशन कोड यहाँ पर आपको दे रखा है, जो कि आप स्क्रीन पर भी देख पा रहे होंगे और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं आपको दे दूंगा, तो ये जो प्रमोशन कोड है वो आपको यहाँ पर डाल देना है।
इस प्रमोशन कोड को आपको डाल देना है। डालने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा अप्लाई कोड का। अप्लाई कोड पे क्लिक करके प्रमोशन कोड को आपको अप्लाई करना है। अब प्रमोशन कोड को अप्लाई करने के बाद फिर से आप बैक आ जाएंगे। अब आपको यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई करना है। इसके लिए आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा गेट ए लोन का, इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सबसे पहले आप अलाउ एक्सेस पे नीचे क्लिक करेंगे। उसके बाद वाइल यूजिंग द ऐप फिर अलाउ पे क्लिक करेंगे। आप देखिए यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा आइडेंटिटी टाइप का। आपको सबसे पहले आइडेंटिटी टाइप सेलेक्ट करना है। इसके ऊपर क्लिक करेंगे। आपके पास क्या डॉक्यूमेंट है, आधार कार्ड या वोटर आईडी कार्ड, वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। नॉर्मली आप आधार कार्ड भी सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद नीचे ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का, कंटिन्यू के ऊपर आप क्लिक करेंगे। आप देखिए यहाँ पर आपको बताया गया है कि यहाँ पर आपको आधार कार्ड और एक सेल्फी अपलोड करना होता है। आधार कार्ड का फोटो और एक सेल्फी अपलोड करना होता है। आधार कार्ड का दोनों साइड का फोटो और एक सेल्फी आपको यहाँ से अपलोड करना होता है। तो इसके लिए आप नेक्स्ट के ऑप्शन पर पहले क्लिक करेंगे। देन उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा वाइल यूजिंग द ऐप, इस पर क्लिक करके आपको अपने आधार कार्ड का फ्रंट साइड का और बैक साइड का फोटो अपलोड कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर आधार कार्ड को ले आया है। यहाँ पर आपको आधार कार्ड का दोनों साइड का फोटो और एक आपको सेल्फी, क्लियर सेल्फी आपको यहाँ से अपलोड कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अपने आधार कार्ड का दोनों साइड का फोटो और एक सेल्फी अपलोड कर लेता हूँ। अब देखिए आप यहाँ पर आधार कार्ड का दोनों साइड का फोटो और एक सेल्फी अपलोड करेंगे तो आप यहाँ पर नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपका पूरा डिटेल्स आपके आधार कार्ड से डिटेक्ट कर लिया गया है, जैसे कि आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका जेंडर, आपका एड्रेस वगैरह सब कुछ ले लिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा पैन कार्ड नंबर डालने का। यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड नंबर डाल देना है और यहाँ से आपको नेक्स्ट करना है। अब आप जैसे यहाँ पर पैन कार्ड नंबर डाल के नेक्स्ट करेंगे, आपको एक लोन अप्रूवल दे दिया जाएगा। अब देखिए जब भी आप फर्स्ट टाइम यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है एक हज़ार रुपये तक का ही लोन मिलता है, ठीक है। पाँच सौ या एक हज़ार रुपये का अप्रूवल मिलता है, ज़्यादा नहीं मिलता है। हाँ, बहुत कम चांस होता है कि आपको ज़्यादा रुपये का लोन अप्रूवल मिल जाए, लेकिन अधिकतर लोगों को यहाँ पर एक हज़ार डेढ़ हज़ार रुपये तक का ही लोन मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पैन कार्ड डिटेल्स को चेक करने के बाद ये जो अप्रूवल है ये दिया, दिया जाता है, ठीक है। अब आपको सिंपली क्या करना है, इस लोन अमाउंट को बैंक में लेने के लिए नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का। सबसे पहले आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट लोन टर्म्स का, यानी कि आप कितने दिनों के लिए लोन लेना चाहते हैं, इकतीस दिनों के लिए या बासठ दिनों के लिए, यानी कि एक महीनों के लिए या दो महीनों के लिए। नॉर्मली यहाँ पर दो महीनों तक के लिए ही लोन को आपको दिया जाता है। जो भी आप यहाँ पर टेन्योर सेलेक्ट करना चाहते हैं वो टेन्योर सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको थोड़ा डिटेल्स में बता देता हूँ। यहाँ पर मैंने एक हज़ार रुपये के लोन के लिए अप्लाई करा है, इकतीस दिनों के लिए मैं इस लोन को ले रहा हूं। तो इसमें मुझे प्रोसेसिंग फी और जीएसटी देना पड़ रहा है चौरानबे रुपये का।
यहाँ पर मेरे अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा अमाउंट नौ सौ छह रुपये, ठीक, एक हज़ार रुपये के अमाउंट में यहाँ पर चौरानवे रुपया प्रोसेसिंग फ़ी काटने के बाद टोटल अमाउंट नौ सौ छह रुपया बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा। इंटरेस्ट मुझे देना होगा एक महीने के लिए तीस रुपये का, यानी कि टोटल मुझे रिपेमेंट करना होगा एक महीने बाद एक हज़ार तीस रुपये। तो यह आप यहाँ से आराम से पहले आपको रीड कर लेना है, उसके बाद नीचे ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का, कंटिन्यू के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब देखिए सबसे बड़ी बात यह है इस एप्लीकेशन में यहाँ पर आपको कोई भी जो है ज़्यादा डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना पड़ता है, बस आधार कार्ड और यहाँ पर जो एक सेल्फी अपलोड करेंगे तो ही आपको अप्रूवल मिल जाता है, इनकम प्रूफ वगैरह आपको नहीं देना पड़ता है। अब देखिए यहाँ पर आपको एक बैंक डिटेल्स ऐड करना होता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इस एप्लीकेशन से पहले भी लोन ले रखा है, तो यहाँ पर मेरा बैंक अकाउंट ऐड किया हुआ है। आपको यहाँ पर ऐड बैंक अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा, आप ऐड बैंक अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से ऑप्शन आ जाएगा। आपको यहाँ से ऐड बैंक अकाउंट पे क्लिक करके बैंक अकाउंट ऐड करना है। इसके लिए सबसे पहले आप बैंक का नाम ऑप्शन मिलेगा, बैंक नेम, इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपका जिस भी बैंक में अकाउंट है वो बैंक आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप अपना बैंक अकाउंट नंबर डालेंगे, उसके बाद सबमिट पे क्लिक करके अकाउंट डिटेल्स को यहाँ पर सबमिट करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा बैंक अकाउंट ऐड किया हुआ है। आपको सिंपली क्या करना है, बैंक अकाउंट ऐड करने के बाद नीचे ऑप्शन मिलेगा अप्लाई का, अप्लाई पे क्लिक करेंगे। अब अप्लाई पे क्लिक करेंगे, कुछ सेकंड वेट करेंगे, आपका यहाँ पर डिटेल्स सबमिट हो जाएगा। आप देखिए यहाँ पर आपको एक लोन एग्रीमेंट, ठीक है, जो आपका मोस्ट इंपोर्टेंट होता है लोन एग्रीमेंट, यह आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपका सारा कुछ डिटेल्स में बताया जाता है। अब आपको सिंपली क्या करना है, इस खाली बॉक्स को आपको सिंपली टिक करना है। देन उसके बाद नीचे ऑप्शन मिलेगा accept and continue, accept and continue पे आपको क्लिक करना है। अब एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपका जो लोन अमाउंट अप्रूव्ड हुआ है वो आपका बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया गया है। यहाँ पर 12 घंटे का टाइम बताया जाता है, लेकिन इंस्टेंट यहाँ पर तुरंत यहाँ पर देख सकते हैं आप टोटल अमाउंट यहाँ पर मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया गया है। मैं आपको मैसेज भी दिखा देता हूँ, यहाँ पर आप मैसेज पढ़ पा रहे होंगे, नोटिफिकेशन में यहाँ पर आ चुका है। टोटल अमाउंट एक हज़ार रुपये का अप्रूव्ड हुआ था, जिसमें से नौ सौ छह रुपये अमाउंट यहाँ पर मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको बैंक का मैसेज भी दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी अभी यहाँ पर मैसेज आया हुआ है, नौ सौ छह रुपया मेरे बैंक अकाउंट में यहाँ पर credit to your account number, यहाँ पर मेरा अकाउंट नंबर है। यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल अमाउंट मेरे अकाउंट में यहाँ पर ट्रांसफर हो चुका है, जो मेरा यहाँ पर अप्रूव्ड हुआ था। तो इस प्रकार से अभी आप बहुत ही आसानी से इस एप्लीकेशन से लोन ले सकते हैं, जो मैंने आपको एप्लीकेशन बताया है, जिस एप्लीकेशन में मैंने आपको लोन अप्लाई करके दिखाया है। अब देखिए इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स, कमेंट बॉक्स में दे दिया है। दो एप्लीकेशन है, दोनों एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल करके बहुत ही आसानी से यहाँ से लोन ले सकते हैं। मैंने आपको प्रोसेस बता दिया है कैसे आपको लोन अप्लाई करना है, कैसे आपको केवाईसी करना है और कैसे आपको लोन अमाउंट को बैंक में लेना है। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए।